Hi everyone, welcome back to code step by step. My name is Anil. इस वीडियो के साथ हम स्टार्ट करने वाले हैं कि एक वेबसाइट कैसे बना सकते हैं with the help of WordPress. ये एक पूरी सीरीज रहने वाली है, इसमें आपको WordPress के साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो ये आपको दिखा देता हूँ, सारे टॉपिक मैंने नहीं लिखे हैं, और भी बहुत सारे टॉपिक हैं, मैंने मेजर मेजर टॉपिक लिखे हैं। इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि hosting और domain नेम कैसे परचेज कर सकते हैं। बाद में जो आने वाली वीडियो है उसके बाद में मैं आपको C panel से इंट्रोड्यूस करवाऊंगा कि C panel होता क्या है, कैसे उसमें लॉगिन करते हैं, क्या क्या उसके अंदर फीचर्स होते हैं, मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा। बाद में WordPress को इंस्टॉल कैसे करते हैं, WordPress के साथ ही हम लोग एक स्कूल की वेबसाइट भी बनाएंगे, एक फोटो स्टूडियो की वेबसाइट बनाएंगे जिसके अंदर बड़े सारे स्लाइडर्स होंगे और बड़ी जैजी एक फैंसी वेबसाइट होगी। और उसके बाद में एक वेबसाइट और बनाएंगे जिसके अंदर आप सॉन्ग्स या फिर वीडियोस को डाउनलोड या फिर अपलोड कर सकते हो। और वेबसाइट का backup कैसे ले सकते हैं मैं आपको ये भी बताऊंगा। अगर आपने WordPress पे लोकल सिस्टम पे एक वेबसाइट बना ली है, उसको अपलोड करना है C panel या फिर किसी और लाइव सर्वर पे, तो वो कैसे कर सकते हो। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ये तो मैंने आपको मेजर मेजर टॉपिक बताए हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि WordPress के अंदर टेम्पलेट्स वगैरह कैसे चेंज करते हैं, पोस्ट कैसे करते हैं, मेन्यूज कैसे बनाते हैं, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिल जाएंगी। सो देखो, इस वीडियो के अंदर हम पहला पॉइंट कवर करेंगे, hosting और domain नेम कैसे परचेज करते हैं। बहुत सारी वेबसाइट है domain और hosting परचेज करने के लिए, बट मैं यहाँ पे यूज़ करूंगा domainracer. इसके काफ़ी सारे रीज़न है। पहला रीज़न तो ये, इनकी hosting या domain के साथ में कभी प्रॉब्लम नहीं आती है। मैंने अराउंड 10 या 11 domain इनसे परचेज करे हैं, मुझे कभी भी ऐसा नहीं लगा कि आज मेरी hosting में प्रॉब्लम है, domain में प्रॉब्लम है। हमेशा अच्छे चलते हैं और अच्छी स्पीड में भी काम करते हैं, because ये यूज़ करते हैं light speed technology with the SSD disk. So domainracer के ऊपर जाते हैं। अच्छा, अब आप ये सोच रहे हो यार कि आप तो domainracer के हाथ में कर रहे हो, अगर हमें किसी और साइट से परचेज करना हो। देखो, परचेज करना चाहे hosting है चाहे domain name, almost similar process होता है, बहुत ही माइनर सा डिफरेंस मिलेगा आपको अगर मिलेगा तो, अदरवाइज 99.9% सेम प्रोसेस ही होता है हर जगह से domain या फिर hosting परचेज करने का। तो उसके लिए आपको बॉदर करने की जरूरत है नहीं। सो मैं यहाँ पे domainracer के ऊपर जाता हूँ, आप गूगल करके जा सकते हो, फिर इनकी डायरेक्ट वेबसाइट पे चले जाओ, एक ही बात है। सो यहाँ पे आपको इनकी वेबसाइट को आप चाहो तो अच्छे से एक्सप्लोर कर सकते हो, आपको ये बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स और ये क्या क्या फंक्शनैलिटीज देते हैं, क्या क्या इनके प्राइस हैं, सब कुछ पता चल जाएगा। बट अभी के लिए मैं इनकी पूरी वेबसाइट आपको विजिट नहीं करवाऊंगा, डायरेक्टली मैं आपको यहाँ पे लेके चलूंगा कि एक वेबसाइट को आप कैसे बना सकते हो। सो आपको क्रिएट अ वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ये बता देंगे कि हमारे पास कुछ, ये एक बेसिक आइडिया दे देंगे कि चीपेस्ट वेब hosting है, लाइट स्पीड टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको बता देंगे। उसके बाद में आपको दिखाते हैं प्लान्स कि क्या प्लान यूज़ करना है आपको। बेसिक प्लान है, पर्सनल प्लान है, सिल्वर है, एडवांस है, जो भी आपको ठीक लगे। मैं अभी के लिए रैंडम चूज करता हूँ because देखो मैं आपको लास्ट तक चेकआउट तक लेके जाऊंगा बट परचेज नहीं करूंगा, because देखो अब मैं यहाँ पे पैसे यूज़ करूँ एक वेबसाइट बनाने के लिए, वो तो वो ठीक नहीं है, बट मैं आपको लास्ट पॉइंट तक लेके जाऊंगा, आपको सब कुछ चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो मैं यहाँ पे चूज़ करता हूँ इसको। आप चाहो तो अगर आप बेसिक प्लान भी ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके साथ में।
मैं पर्सनल प्लान यूज कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। सब सिमिलर ही है अगर बेसिक लेवल पे देखते हो तो, ठीक है, एडवांस लेवल पे चीजें मिलती हैं। अब आपको कोई domain नेम परचेज करना है तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे Code Step By Step और लेट से मैं लिख देता हूँ यहाँ पे 92, कुछ भी लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये domain अगर अवेलेबल होगा तो मुझे पता चल जाएगा कि हाँ ये वाला domain अवेलेबल है। उसके बाद में अगर आपको कोई और domain भी चाहिए, जैसे कि .com के बाद में XYZ या फिर इनसे रिलेटेड domain नेम भी चाहिए तो वो भी ऐड कर सकते हो। अभी के लिए मैं ये ऐड नहीं कर रहा हूँ, यहाँ से आप कंटिन्यू करोगे। और ये सेम प्रोसेस ही होता है और वेबसाइट्स के अंदर भी, आप ज़्यादा कंफ्यूज मत होना कि यार और वेबसाइट के ऊपर अगर मुझे परचेज करना हो तो कैसा होगा। जी नहीं, हर जगह आपको सेम ही प्रोसेस मिलेगा। तो उसके बाद में आपको यहाँ पे समरी मिल गई कि ये प्लान इतने का पड़ेगा आपको, बेसिक प्लान काफ़ी सस्ता पड़ेगा, ये मैंने पर्सनल प्लान यूज़ करा है, राइट। आफ्टर that ये आपको फ्री सर्विसेज मिलती हैं, ये आपको बेसिक के प्लान के साथ भी मिलेंगी, ठीक है। DNS ये फ्री रहेगा आपका, ID protection है ये भी आपको फ्री रहेगा। आपको यूज़ करने हैं तो कर लो, नहीं करने that's totally up to you. और उसके बाद में आप इनको कंटिन्यू कर सकते हो। और यहाँ पे देखो टोटल इतने की hosting पड़ गई और domain नेम इतने का पड़ता है। domain नेम हर जगह आपको इतने का ही मिलेगा, इसमें कुछ खास फर्क मिलता नहीं है। इवन domainracer पे थोड़ा सा सस्ता ही मिलेगा आपको। सो उसके बाद आप चेकआउट कर सकते हो। जैसे ही आप चेकआउट करोगे तो आपको अब कुछ डिटेल फिल करनी है। ये डिटेल मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप सही फिल करना, ठीक है। ठीक है, कंपनी में एड्रेस हमारे पास नहीं होता, first name, last name, email address, phone number, ये आपको हमेशा अच्छी एड्रेस ही देनी है, परफेक्टली फाइन देनी है। ऐसा कुछ नहीं है कि अगर गलत है वो चलेगा नहीं, बट ईमेल के ऊपर ही आपके ऑफिशियल ईमेल आते हैं, फोन नंबर जरूरी है, अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप इसी फ़ोन से कॉन्टैक्ट करोगे, ठीक है। कभी कभी आपको मैसेजेस वगैरह भी आ सकते हैं अगर कुछ प्रॉब्लम उनको लगती है तो यहाँ पे आप कुछ एड्रेस दे सकते हो। उसके बाद में आप लोग यहाँ पे पासवर्ड डालोगे। जो आपने ईमेल एड्रेस यहाँ पे यूज़ करा है ना और जो आपने पासवर्ड यूज़ करा है वो आपको आपके ईमेल एड्रेस वगैरह पे भी मिल जाता है। वैसे तो ये खुद ही मेल कर देते हैं आपको जैसे आपका अकाउंट क्रिएट होता है, और यही आपका लॉगिन ईमेल आईडी और पासवर्ड भी रहने वाला है, ठीक है। अगर आप इंडिया से हो या बाहर से, उसके हिसाब से आप लोग INR की पेमेंट चूज कर सकते हो, इंडिया ओनली है या फिर बाहर से, जो आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद में आपको रीड ऑन कर सकते हो और ऑर्डर कर सकते हो। जैसे इसके ऊपर ऑर्डर करोगे आपको एरर देगा, मुझे पता है क्योंकि मैंने चीज़ें फिल नहीं करी। ये आपको क्रेडिट कार्ड वाले पेज के ऊपर लेके चला जाएगा, वहां से आप डिटेल फिल कर सकते हो। ऐसा कुछ नहीं है कि आप लोग डिटेल फिल कर दोगे आपको यार domain नेम नहीं मिलेगा तो क्या होगा, डेफिनेटली मिलेगा आपको domain और hosting, ऐसा कभी नहीं होता कि ना मिलेगा। अगर आपने कभी परचेज नहीं करा तो हो सकता है कुछ लोगों के दिमाग में ये चीज़ें डर हो, ठीक है, बट ऐसा कुछ नहीं होता। ऑलराइट, तो उसके बाद में आप क्या कर सकते हो, उसके बाद आप लॉगिन कर सकते हो डायरेक्ट। जैसे आपका अकाउंट क्रिएट होगा आपके पास ईमेल आ जाएगी, उसके अंदर आपको आपके अकाउंट की डिटेल्स रहेंगी, C panel की डिटेल्स रहेंगी, सब कुछ मिलेगा आपको, ठीक है। अब आप यहाँ से अपना लॉगिन कर सकते हो। सो लॉगिन के लिए मैं यहाँ पे डालता हूँ मेरा ईमेल एड्रेस और password. Just give me a moment.
ठीक है, तो उसको हम लोग यहाँ पे लॉगिन करेंगे। सो लॉगिन करने के बाद में ये मुझे जो अभी परचेज कर रहा था ना उसी को बता रहा है अगर आप चेकआउट करना चाहते हो तो, बट ठीक है मैं आपको वो जस्ट डेमोस्ट्रेट कर रहा था, उसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग होम पे जा सकते हो, यहाँ पे आपको ये एक पूरा पूरा अकाउंट मिलेगा, यहाँ पे आप सर्विसेज पे जा सकते हो। जैसे ही आप सर्विसेज पे जाओगे, डोमेन पे जाओगे, इनके ऊपर जाओगे, आपको सब कुछ पता चल जाएगा क्या क्या है। ये मेरी वेबसाइट का लिंक है web anil sidhu dot, ये देखो डमी Domain name है जो मैंने डमी Domain name अभी यूज़ कर रहा हूँ। जब आप यूज़ करो तो आपको एक्चुअल मिलेगा। यहाँ पे आपको खाली पेज मिलेगा। ये जस्ट मैंने मेरे पर्सनल पर्पज़ के लिए मैं कुछ वीडियोस बनाने के लिए टेस्टिंग कर रहा था, उसके लिए मैंने कुछ कोड रखा हुआ है, ठीक है, आपको ऐसा नहीं मिलेगा। उसके बाद में आप यहाँ पे आओगे तो आपको सर्विस वगैरह मिल गए, या चाहो तो यहाँ पे एक्टिव का ऑप्शन होगा, इसको एक्टिव कर लो। और भी आपको सारी की सारी डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएंगी, डोमेन की डिटेल, बिलिंग की डिटेल, सर्विसेज वगैरह सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। सो यहाँ पे आपको देखो, मैं यहाँ पे थोड़ा नीचे नहीं करूँगा because यहाँ पे C panel के आपको यूज़र नेम और पासवर्ड भी मिलेंगे यहाँ पे, ठीक है। मैं एकदम से खिसका दूंगा, अदरवाइज आपको ये दिख जाएंगे। और बाकी सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी कि कितना आपने डिस्क यूज़ कर रखा है और भी बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। अब मैं नीचे आता हूँ और जब मैं जैसे ही मैं नीचे आता हूँ तो यहाँ पे आपको और भी कुछ चीज़ें मिलेंगी। शॉर्टकट्स हैं ये, जैसे कि क्रोन जॉब हो गई, फाइल मैनेजर हो गया। थोड़ा सा मैं अगर और ऊपर लेके जाऊँ तो यहाँ पे कुछ आपको फ्री ऑप्शंस मिलते हैं वीडियो के लिए कि आता कि आप वीडियोस वगैरह भी देख सको। इनकी काफ़ी अच्छा डैशबोर्ड है इनका, ठीक है। सो आपको ये आपने परचेज करने के बाद ऐसा कुछ दिखेगा और जैसे आप फाइल मैनेजर पे क्लिक करोगे ना तो ये आपको ले जाएगा आपके C panel के ऊपर। C panel कैसे काम करता है, क्या क्या चीज़ें उसके अंदर होती हैं, मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा। जो नेक्स्ट वाली वीडियो रहेगी ना, हम लोग उसके अंदर C panel अच्छे से कवर करेंगे कि कहाँ पे क्या होता है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। ये इसने डायरेक्ट लॉगिन कर दिया यहाँ पे। अगर आप चार डायरेक्ट यहाँ पे करोगे ये आपको स्पेशल डायरेक्टरी के अंदर लेके जाता है। तो यहाँ पे आपको देखो कितने सारे ऑप्शन मिलते हैं। एक क्वेश्चन और हो सकता है आपके पास, क्या C panel सबके सेम होते हैं? सबके अलग अलग होते हैं। C panel भी सबके सेम होते हैं, कुछ भी फर्क नहीं होता इसके अंदर, ठीक है। आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। सो देखो इसके अंदर भी आपको फाइल मैनेजर मिल जाता है, यहाँ पे डेटाबेस वाली चीज़ें आपको यहाँ मिल जाती हैं। और देखो PHP admin मिल गया यहाँ पे आपको, और रिडायरेक्शन वगैरह के लिए चीज़ें मिल गई, सब डोमेन नेम्स मिल गए, Domain name मिल गए, और विजिटर्स वगैरह आप यहाँ से चेक कर सकते हो। गूगल के अंदर आपकी रैंकिंग यहाँ से चेक कर सकते हो। ये आपको अच्छे टूल्स मिलते हैं। कोई स्पेसिफिक IP block करना है आपको, वैसे अगले वाली वीडियो में अच्छे से देखेंगे, बट अभी के लिए मोटा मोटी बता देता हूँ। यहाँ पे आप WordPress, जूमला वगैरह जो भी इंस्टॉल करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हो। सो आने वाली वीडियो में हम डिटेल में चेक करेंगे। Thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना और ध्यान रखो ये पूरी सीरीज है, अगर आप ये लोग अच्छे से देखोगे तो आपको एक पूरी पूरी वेबसाइट बनाना आराम से आ जाएगी।